तो साउथ अफ्रीका दौरे पर विराट कोहली और rohit sharma के पास बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम करने का मौका होगा। साथ ही अश्विन भी एक रिकॉर्ड अपने नाम कर सकते हैं। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच 26 दिसंबर से दो टेस्ट मैचेस की सीरीज शुरू हो रही है और इस सीरीज में rohit sharma एक खास रिकॉर्ड बना सकते हैं। रिकॉर्ड ये है कि बतौर कप्तान उनके पास शतक लगाने का मौका होगा। अगर वे शतक लगाते हैं तो साउथ अफ्रीका में शतक लगाने वाले कप्तान के तौर पर वे तीसरे भारतीय होंगे। उनसे पहले सचिन तेंदुलकर और विराट कोहली ये शतकीय पारियां खेल चुके हैं। एक सौ उनहत्तर रन सचिन तेंदुलकर ने बनाए थे और एक सौ तिरपन रन की पारी विराट कोहली ने खेली थी। ऐसे में rohit sharma के पास भी शतक लगाने का और साथ में ये कारनामा करने का मौका होगा। दूसरी तरफ विराट कोहली भी राहुल द्रविड़ को एक रिकॉर्ड के मामले में पीछे छोड़ सकते हैं। दरअसल साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट में सबसे ज्यादा सत्रह सौ इकतालीस रन सचिन तेंदुलकर के नाम है। उनके बाद बारह सौ बावन रन राहुल द्रविड़ ने बनाए हैं और बारह सौ छत्तीस रन विराट कोहली के नाम दर्ज है। ऐसे में अगर विराट कोहली सत्रह रन बनाते हैं तो वे राहुल द्रविड़ को इस रिकॉर्ड के मामले में पीछे छोड़ देंगे। साथ ही साथ अश्विन की अगर हम बात करें तो अश्विन भी पाँच सौ रन, पाँच सौ विकेट का आंकड़ा माफ कीजिएगा पूरा कर सकते हैं। उनके नाम फिलहाल चार सौ नवासी विकेट हैं और ग्यारह विकेट अगर वे लेते हैं तो पाँच सौ विकेट का आंकड़ा छू लेंगे। अगर साथ में फिलहाल बात करें तो सबसे ज्यादा टेस्ट क्रिकेट में विकेट लेने वाले गेंदबाज हैं भारत की तरफ से अनिल कुंबले, जिन्होंने छह सौ उन्नीस विकेट टेस्ट क्रिकेट में चटकाए हैं। ऐसे में अश्विन के पास भी ये बड़ा रिकॉर्ड बनाने का मौका होगा। दूसरी तरफ अगर हम बात करें भारत और साउथ अफ्रीका के बीच टेस्ट इतिहास की तो कुल बयालीस टेस्ट मैचेस दोनों ही टीम्स के बीच खेले गए हैं, जिसमें से पंद्रह में भारत ने जीत दर्ज की है, सत्रह टेस्ट मैचेस साउथ अफ्रीका ने जीते हैं और दस टेस्ट मैच ड्रॉ रहे हैं। तो ये पूरा लेखा जोखा है दोनों ही टीम्स का। अगर टेस्ट का overall overall head to head record देखें, लेकिन ये जो कुछ रिकॉर्ड्स हैं ये इस सीरीज़ में बन सकते हैं। सभी को इंतजार है क्योंकि वर्ल्ड कप के बाद अब हर कोई ये चाह रहा है कि एक अच्छी सीरीज़ देखने को मिले और virat kohli rohit sharma जिस सीरीज़ में खेलते हुए नजर आएंगे तो फैंस बेसब्री से इस सीरीज़ का इंतजार कर रहे हैं। साथ ही साथ अगर दोनों ही क्रिकेटर्स ये रिकॉर्ड बनाते हैं तो फिर फैंस की खुशी का ठिकाना ही नहीं रहेगा। वेल, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बाकी की अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए एनडीटीवी।